हत्यार लहरानी का वीडियो वाइरल होनी के बाद सी मुश्किल में फसे उत्राखंड के हरिद्वार की खान पूर से विधायक कुवर प्रणो सिंग चेंपियन के खिलाब प्रशाशन ने कड़ी कारवाई की है बीजेपी से निलंबी चेंपियन के तीन हत्यारों के लाइसन्स रद कर दिये गए हैं इसके साथ ही मामले को लेकर हरिद्वार की जिलाधिकारी दीपेंद्र चौधरी ने कुवर प्रणो सिंग चेंपियन को नोटीस जारी किया है और पंदरे दिन में जवाब मांगा है हरिद्वार के सेसपी जनमेजे की रिपूर्ट के बाद जिलाधिकारी दीपेंद्र चौधरी ने विधाएक चेंपियन के हत्यारों के लाइसन्स रद कर दिये आपको बता दे कि हाल ही में चेंपियन का सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें वो तीन पिस्टल और एक असॉल्ट राइफल लेकर डांस करते नजर आई थी वो वीडियो में अपने समर्थकों के साथ शराब पीते और गाली गलोच करते भी दिखाई दिये थे प्रणाव सिंग चेंपियन का वीडियो सामने आने के बाद हरिद्वार के सस्पी जनमेजय ने मामली की जांच के आदेश दिये थे इसके बाद एक सवाल के जवाब में उत्रा खंड के डीजी अशोक कुमार ने कहा था कि विधायक प्रणाव सिंग चेंपियन और उनके परिवार को हत्यार लाइसेंस जारी करने में कानूनों की उलहंगन की जांच के आदेश दिये गए हैं यदि कानूनों का उलहंगन पाया जाता है तो उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा इसके अलावा हत्यार लहराते वीडियो वाइरल होने के बाद बीजेपी नेतरुतने चेंपियन को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया था फिलाल इस खबर में इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ